आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मेरे चैनल एवरीटिंग ते आज के वीडियो का टॉपिक होने वाला है पाथ सॉप स्पीच जिसमें आज हम पढ़ेंगे अड्जेक्टिफ तो बिना किसी देरी के सुरू करते हैं Adjectives Adjectives are the words or the clauses that shows the quality of noun, pronoun or provide some additional information about them Visiation वो सब या उपवा के होते हैं जो की हमें संग्या या सरनाम के गुन के बारे में बताते हैं या फिर उनके बारे में कुछ अधित जानकारी देते हैं या फिर आप यह भी कह सकते हैं कि Adjectives are the describing words used to describe or modify the noun or pronoun Visiation वो सब दो होते हैं जिसका इस्तमाल हम संग्या या सरनाम का वर्णन करने के लिए करते हैं Type of Adjective Visiation के प्रकार Number 1 है Adjective of Quality Words that describe the quality of noun or pronoun वे सब जो संग्या या सरनाम के गुन के बारे में बताते हैं उसे हम Adjective of Quality कहते हैं Example के लिए I have a nice teddy Question form हो सकता है इसका Of what kind? आपके पास कैसा डेरी है? तो answer होगा I have a nice teddy Number 2 है Adjective of Quantity Words that describe quantity of noun or pronoun वे सब जो संग्या या सरनाम के मास्करा को बताते हैं वे सब ही Adjective of Quantity के अंडर में आते हैं Example के लिए I have enough money Question form हो सकता है How much? आपके पास कितने पैसे हैं? तो answer होगा I have enough money मेरे पास बहुत पैसे हैं Number 3 है Adjective of Number Words that describe exact number of noun वे सब ही सब जो संग्या के एकदम सतीक मात्रा को बताएं वे सब ही Adjective of Number के अंडर में आते हैं Example के लिए Shivani has 4 apples How many apples Shivani has? Shivani has 4 apples Shivani के पास 4 apples है Number 4 है Demonstrative Adjective Words that point out a person, thing, or animal, etc. वे सब ही सब जो किसी भी व्यक्ति, वस्तू, या प्रानी की तरफ इशारा कर रहे हो वे सब ही Demonstrative Adjective के अंदर में आते हैं Example के लिए This book is mine या book मेरा है यहाँ पर this माइन की तरफ इशारा कर रहा है कि या book मेरा है इसलिए या Demonstrative Adjective है एक बात आप हमेज़ा याद रखे कि Adjective हमेज़ा Noun के पहले आता है और फिर उसे Describe करता है या हमने जितने भी Sentences देखे सब में Adjective Noun के पहले ही आया है और उसे Describe कर रहा है इसलिए हम Adjective को Describing Words भी कहते हैं Next number 5 है Interrogative Adjective WH words are used with noun to ask questions अब WH words क्या होते हैं जो भी words हम question पूछने के लिए इस्तमाल करते हैं उसे हम WH words कहते हैं Example के लिए What, Why, Who, Who यह सब Number 6 तर लास Positive Adjective Words that are used to show ownership वे सभी सब जिसका इस्तमाल हम किसी भी वस्तू पे यह अपना अधिकार दिखाने के लिए करते हैं यहां पर यह ownership शो कर रहा है किसमें अपना बैट घर पे ठो रहा है जो इन इसलिए यह एक Positive Adjective होगा इसी के साथ हमारा Adjective खटम हुआ आज के वीडियो में बस इतना ही इस वीडियो का अपना वग देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया बलते हैं अगले वीडियो में